हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ के बारे में, post office gds result 2023 second list के बारे में, और जितने भी न्यू पोस्ट्स आने वाले हैं उनके लिए एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है। न्यू रिक्रूटमेंट रूल्स सब कुछ हम डिटेल में देखेंगे। वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक न्यू ऑफिशियल अपडेट आ चुकी है, वीडियो को अंत तक देखना। चैनल पर पहली बार आ चुके हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, साथ में बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर रखना ताकि आपको इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिले। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। सबसे पहले यहां पर बता दूं, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना आप किस सर्कल से बिलोंग करते हो और आपकी कितनी परसेंटेज है, क्योंकि यहां पर अब लो कट ऑफ रहने वाला है, 80-85 आपका कट ऑफ रहने वाला है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने अपना फेक मार्क्स अपलोड किए थे, उनको अब बाहर किया गया है फर्स्ट लिस्ट में। इसी तरह अगर सेकंड लिस्ट में किसी भी स्टूडेंट को फेक मार्क्स हो गए उनको बाहर किया जाएगा, उसके बजाय न्यू स्टूडेंट्स को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। इसी तरह आपके बहुत सारे लिस्ट्स आने वाले हैं। एक ऑफिशियल अपडेट आ चुकी है, सब कुछ हम डिटेल में देखेंगे। आपके लिए एक गुड न्यूज है बहुत सारे कैंडिडेट्स के लिए जो भी कहते थे कि रिक्रूटमेंट रूल्स अब चेंज होने चाहिए, क्योंकि जो ये रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन है इसमें सिर्फ मेरिट बेस्ड लिया जाता है। बहुत सारे कैंडिडेट्स ने कोविड नाइन्टीन में पास किया है, उनको बहुत सारे मार्क्स हैं, तो इसलिए इसके रिक्रूटमेंट रूल्स चेंज होने चाहिए। यहां पर उसी के रिलेटेड एक ऑफिशियल अपडेट आ चुकी है, वो भी हम देखेंगे। उससे पहले हम यहां पर बात करेंगे सेकंड लिस्ट के बारे में। दोस्तों आपको मालूम होगा आपकी जो डीवी थी फर्स्ट लिस्ट के लिए वो खत्म हो चुकी है। एक ऑफिशियल अपडेट आ चुकी है सेकंड लिस्ट के बारे में। क्या वो अपडेट है? एस एस महादेव आप सब जानते होंगे जो ऑफिशियल हैं, उन्होंने कहा है कि आपका जो सेकंड लिस्ट आएगा वो अब आएगा सेवन्थ या सिक्स्थ अप्रैल को, मतलब कि इसी वीक में चांसेस है आपका सेकंड लिस्ट आने को है। जितने भी कैंडिडेट्स ने फेक मार्क्स दिए थे उनको बाहर किया गया है। अब जो लिस्ट में पहले थे अगर किसी को मिस हुआ तो वो डायरेक्टली बाहर हो गए, उनका फॉर्म रिजेक्ट होगा। अब न्यू स्टूडेंट्स को लिस्ट में लाया जाएगा, जिनका भी नाम फर्स्ट लिस्ट में नहीं था, जिनके हाई मार्क्स थे, अब उनका नाम सेकंड लिस्ट में आएगा। अगर 300 पोस्ट जे एंड के के लिए है, अगर फर्स्ट लिस्ट में मानो कि आपका 100 स्टूडेंट्स थे, उसमें से अगर 50 स्टूडेंट्स ने करेक्ट इंफॉर्मेशन दी होगी तो उन 50 स्टूडेंट्स को आगे लिया जाएगा। जो 50 स्टूडेंट्स बच जाएंगे उनको डायरेक्ट रिक्रूटमेंट से बाहर किया जाएगा, क्योंकि उन स्टूडेंट्स ने फेक मार्क्स या कोई भी मिस्टेक की होगी। तो बाकी स्टूडेंट्स वहां पर आपके 300 में से रहते हैं 250 पोस्ट्स। इसी तरह नेक्स्ट जो लिस्ट आएगा वो 100 स्टूडेंट्स का आएगा। अगर उसमें भी इनको लगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में किसी ने फेक मार्क्स अपलोड किए हैं, किसी को कोई मिस्टेक हुई होगी, तो उनको भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से बाहर किया जाएगा। इसी तरह जब तक आपके पोस्ट्स फिल होंगे तब तक आपके लिस्ट्स आएंगे।
बहुत सारे कैंडिडेट्स कहते थे अगर कम पोस्ट है तो लिस्ट कैसे आएंगे बहुत सारे, इसी वजह से आपके लिस्ट आते हैं, क्योंकि इसमें क्या है, स्टूडेंट्स खुद ही अपने मार्क्स रखते हैं, जिसकी वजह से हाई कट ऑफ रहता है। अब क्या होगा, अब आपका लो कट ऑफ भी जा सकता है 80 टू 85 कैटेगरी के लिए 85, और जो बाकी ओपन मेरिट कैंडिडेट्स है, अनरिजर्व्ड कैंडिडेट्स, उनके लिए 90 87 तक रहने वाला है। ये थी अपडेट। अब बात करेंगे न्यू रिक्रूटमेंट रूल्स की। न्यू रिक्रूटमेंट रूल्स आपके जल्दी ही आने वाले हैं। जो भी अपकमिंग पोस्ट्स आएंगे gds के, आपके न्यू रिक्रूटमेंट रूल्स लागू किए जाएंगे। वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। एक गुड न्यूज है, आप यहां पर यह वीडियो देख सकते हो।
नमस्ते साथियों, मैं एस एस महादेवी बोल रहा हूँ, ऑल इंडिया ग्रामीण डाक सेवक यूनियन की महासचिव। साथियों, पिछली एक हफ्ता से सोशल मीडिया में हमारा यूट्यूब की कमेंट्स इत्यादि में, व्हाट्सएप में और बहुत लोग मेल करके भी पूछा है। ये सभी का एक ही बात है, सेकंड लिस्ट कब आएगा, ऑनलाइन रिक्रूटमेंट का सेकंड लिस्ट कब आएगा। अभी नियम के मुताबिक को 15 दिन का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन दिन लाइन रिपोर्ट करने के लिए समय निगदित किया था, परंतु चार आने के बाद डिपार्टमेंट भी अभी ये हम लोग का सूत्रों का मुताबिक को ये अगली बुधवार नहीं हो तो गुरुवार को, मतलब पाँच और छह तारीख को सेकंड लिस्ट आने का उम्मीद है। यदि हम लोग का भी मालूम है, हम लोग भी एक ऑल इंडिया कार्यकारिणी का बैठक को जम्मू कश्मीर में चल रहा है, परंतु साथियों आप लोगों में बताना चाहता हूँ, एक दुनिया एक चुनौती है, चैलेंजिंग है। इसका चैलेंज का मुकाबला करते हुए आगे बढ़ना होता है। कोई छोटा मोटा दिक्कत तो इतना पोस्टल डिपार्टमेंट में ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगा। ये कुछ जरूर इस सर्विस कंडीशन में सुधार का जरूरत है, इसके लिए हम लोग भी सुधार करने के लिए प्रयास हमारे तरफ से दबाव सरकार के ऊपर हम लोग लगातार करते जा रहा है। ये एक बात है, ये अभी सेकंड लिस्ट इस हफ्ता के अंदर आने का उम्मीद है। दूसरी रिक्रूटमेंट रूल्स अगली छह महीने के बाद तो अलग साइकिल के समय में चेंजेस होगा। बार बार बोल के रहा है, क्या आप लोग ऑनलाइन में अप्लाई किया है, इसी का मुताबिक आप सर्टिफिकेट बना के वेरिफिकेशन करना होता है। यदि गलत हुआ वो तो मानेगा नहीं डिपार्टमेंट तो कुछ ना आसान भी नहीं है, ये करेगा, ये जरूर वेरिफिकेशन का मुताबिक होगा।